हेलो फ्रेंड्स मारी यूटुब चैनल जलबाज रेसिपी मा तमारू स्वागा छे अजै आपने कच्छ नी फेमस दाबेली बनावाना छिए दाबेली कईक अलग दितेज बनावाना छिए तो फ्रेंड्स रेसिपी ने लाष्ट सुधी जो जो रेसिपी गमे तो वीडियो ने लाइक करने शेर कर जो दाबेले बनाव माटे एक किलो बटेकाने बाफी लिदा छे औने तेनी छालूतारी एने रैडी खरी लिदा छे हवे आपने एने मेश करी लाइश्यू तो बटेकानों कोई पन टुकडो रही ना जाए एरी ते आपने एने मेश करी लाइश्यू तो फ्रेंड्स रेसिपी ने आगर जोई एते पहला एक रिक्वेस्ट छे तमें मारी चेनल पर नवा छो औने हजू सुदी मारी चेनल ने सब्सक्राइब नथी करी तो करी लो तेली धा छे हवे आपने दापिलीनों मसालो रेडी करवा माटे दापिलीनों मसालो लै ले लेश्यू तो आ मसालो में गरेज बनावेलो छे औने एनना ड्राय मसालानी लिंक मैटनी चे डिस्प्रिक्शन बॉक्स मा मुखेली छे हवे कडाई मा आपने एक चमचा जेकलू तेल ले ले लेश्यू औने तेल गरम थाए एटले एमा त्रण नंक जीने समारेली डूंगली एड करी लेश्यू जो तमे डूंगली ना खाता होय तो एनने स्कीप पन करी शको छो औने एमा डाइरेक मसालो पन एड करी शकाई छे पन चो डूंगली खाता होय तो दाबेलीनो मसालो आरिते बनावी जुओ एक वार आरिते बनावशो तो मसालो आज रीतनो वारे वारे बनावानो छे हवे डुंगडी सारी रीते सतलाई गई छे तो आपने दाबेली नो जे मसालो लिदो छे ए एमा एड करी लेशु अने एनी साथेज एक वाटकी जितली खजूर आमलीनी चटनी पन एड करी लेशु हवे तेने पहला तो सारी रीते हलावी मिक्स करी लेशु अने थोड़ी वार माटे अपड़े एने सातली लेशु एले के तेल अलग थवा लागी त्या सुदी एने सातलवानू छे अने हवे तेल अलग थवा लाग्यू छे तो आपने जे बटेकाने मेश करी ने राख्या छे એને પણ એમાા એડ કરિલઈશું હવે મસાલા સાથે બટેકાને સારી રીતે મીક્સ કરવા ના છે तो गेस नाफ लोने अपने थोड़ो दीमो करी लईशू अने बटेकाने सारी रीते मिक्स करी लईशू तो हवे आपनो आमाओ रेडी थाई गयो छे तो एक वार मसाला टेस्ट करी लईशू अने अपना स्वात मुझब एने सेट करी लईशू हवे आपने दाबेली माटे मसाला सिंग रेडी करी लईए तो मैं अहीं एक बाउल जेटली सिंग अतकचली सेकी एना फोत्रा निकाडी तयार करी लिदी छे पाचमची जेटलू संचर अने अर्धी चमची जेटलू लाल काश्मीरी मर्चू लिदू छे हवे त्राण चमची जेटलू आपने तेल गरम थवा मुखी देशू तेल गरम थाए एटले एमा आपने जे तैयार करेली सिंग छे एने एमा एड करी लेशू सिंग सेट सेकाई ए पची आपने एमा लाल काश्मीरी मर्चू अने संचर पावडर एड करी लेशू अने तेने सारी रीते हलावी मिक्स करी लेशू मर्चू नाख्या पची आपने एने बउग गेस पर रहेवा दिवानु न थी तो हवे नीचे उतारी एने पावल मा काडी लेशू आपने जे तैयार करेलो छे मसालो एने आरीते थाडी मा पात्री लेशू जेती करी आपने लारी वालानी जे मज दा बिली बर्वामा एक तमसे लाई रहें तो बस आरीते एने आखी थाडी पर पात्री लेशू एना उपर आपने मसाला सिंग बबरावी लेशू अने थोडा दाडमना दाडा पन बबरावी लेशू हवे एने चमचा वडे थोड़ू प्रेस करी लेशू तो आ आपनो दाबेली नो मसालो रेडी थाई गयो छे हवे दाबेली ने बधारे टेस्टी बनावा माटे लीला धाणा नी चट्नी बनावी लेशू तो ए थोड़ी आपने पातली जराखवानी छे अने एने स्पाईसी बनावा माटे लसन नी चट्नी ने आधिति तैयार करी लेशू जो तमे लसन नाख हाता होए तो एकला मर्चा नी चट्नी पन बनावी शको छो अथवा तो आ चट्नी ने स्कीप पन करी शको छो थोड़ी मसाला सिंग पन साइड पर राखी शू हवे आपणे दाबिली नो पाउ ले ले ये अने एने आरीते छेक अंदर सुधी कापी लेशू जेथी करी आपणे मसालो एमा छेक सुधी भरी सकीए हवे आ कापेला पाउमा बेथी त्रोंचमची लिला धाणा नी चट्नी आरीते पाथरी लेशू अने एने आरीते थोड़ो प्रेस करी लेशू तो चट्नी बन्ने बाजू सारी रिते सोसाई चेसे હવે એમાં લસણની ચટનીને પણ આજ રીતે આપણે પાથરી લઈશું આરી તે દાબેલી બનાવાથી જેઆરે પણ આપણે દાબેલી ખાઈએ છે ત્યારે તેનો પાઓ ફીકો નથી લાગતો હવે આપણે એમાદ દાબેલી નો પટેકા વાળુ મસાલો ભરી લેએ આમાત મે વધારે સીંગ યા પછી ડાડમના દાણા નાખવા હોય તો પણના ખીશકો છો તો બસ આરી તે આપણે બતી દાબેલી ને રેડી કરી લઈશું તો મે એહી છો થી સાત નંગ જેટલી દાબેલી ને રેડી કરીલી થી છે ફવે આપણે ગેસ પર્તવી ને ગરમ થવા મુકી દઇશું અને એના ઉપણ એક ચંચી જટુ તેલ રેડી આરી તે જેતી કરી ડાબેલી ખાવામાં એકતમ ટેશ્ટી લાગે છે તો આરી એની બંની સાઈડો સતળાઈ જાય પછી એને ઉપી કરી એને સાઈડ પર્થી પણ સાતળી લાઈશું તો આ ડાબેલી અપણી રેડી થઈ ગઈ છે તો એના પર થોડી કમેન્ટ બક્સાં જરૂતી લગ્જું રેસીપી ગમી હોય તો વીડી ને લાઇક ને શેર કટું થેં થેણ્ય ફડી